Hello friends, welcome to Grewal tutorial. आज मैं आपको B Ed first year contemporary India and education का नेक्स्ट पार्ट कराऊंगी। इस पार्ट के अंदर हम UN declaration of human rights के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स और economic, social and cultural rights के बारे में ये जो हमने चार्ट बनाया था ये आपने लास्ट वीडियो के अंदर भी देखा होगा। अब जो है हम ये जानते हैं कि सिविल राइट क्या है, पॉलिटिकल राइट्स क्या हैं। Civil rights include the ensuring of people physical and mental integrity, life and safety, protection from discrimination on grounds such as sex, race, sexual orientation, national origin, colour, age, political affiliation, ethnicity, social class, religion and disability. Civil right include करते हैं हमारी मेंटल, फिजिकल हेल्थ वगैरह, इन सबको जो है सुरक्षा प्रोवाइड की जाए। और कुछ ऐसे हमारे जो डिस्क्रिमिनेशन हो सकते हैं इन इन ग्राउंड्स के ऊपर, उनसे भी हमें क्या है बचाया जा सके, जैसे कि sex, race, sexual orientation, national origin, हम कहाँ से बिलोंग कर रहे हैं, हमारी एज कितनी है, हमारा कलर कैसा है, तो इन सब चीज़ों को, हमारी सोशल क्लास वगैरह कैसी है, हम कौन से धर्म को मान रहे हैं, इन सब चीज़ों को इसके अंदर प्रोटेक्शन दी गई है हमारे सिविल राइट्स के अंदर। और जैसे कि डिसेबल पर्सन है तो उन सब में जो है भेदभाव ना हो, इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग हमारे सिविल राइट्स हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पॉलिटिकल राइट्स। ये इंक्लूड करते हैं नेचुरल जस्टिस, यानी कि प्रोसीजरल फेयरनेस इन लॉ, यानी कि जैसे कि कुछ गलत हो रहा है किसी के साथ तो उसको नेचुरल तरीके से प्राकृतिक न्याय दिया जाए। Such as the right of accused including the right to a fair trial, due process, the right to seek redressal or a legal remedy, and the right of participation in civil society and politics such as freedom from association, the right to assemble, the right to petition, the right to self defence and the right to vote. यानी कि एक इंसान है उसको हर राइट दिए जाएंगे और उसको एक नेचुरल जस्टिस भी प्रोवाइड की जाएगी। पॉलिटिकल राइट्स के अंदर जैसे कि स्वतंत्रता या फिर हमारे जो हम इकट्ठा कर सकते हैं किसी को, हमें राइट है वो सब चीज़ें, हमें पेटिशन यानी कि याचिका वगैरह, हमारी कोई कंप्लेंट है हम वो फाइल करा सकते हैं, हम अपने आप को बचा सकते हैं, साथ ही साथ हम जो है हमें राइट है वोट देने का। तो ये सारे जो भी राइट्स हैं ये हमारे पॉलिटिकल राइट्स के अंदर इंक्लूड किए गए हैं। सिविल राइट्स के अंदर यानी कि जैसे कि हमें कभी मतलब कि एक दूसरे इंसान के साथ हमारा डिस्क्रिमिनेशन ना हो तो वो हमें कौन प्रोटेक्ट करेंगे, हमारे सिविल राइट्स करेंगे। और पॉलिटिकल राइट्स अगर हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है तो हमें नेचुरल जस्टिस मिले, न्याय मिले प्राकृतिक रूप से, वो उसके लिए हमारे ये पॉलिटिकल राइट्स बनाए गए हैं।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है articles. जैसे कि लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि यूएन ने टोटल थर्टी articles जो है ह्यूमन राइट के रिगार्डिंग दिए थे। अब हम articles के बारे में डिस्कस करते हैं कि आर्टिकल वन एंड टू के अंदर किस चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है, आर्टिकल थ्री टू फाइव के अंदर किस चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है, इसी तरीके से सिक्स सेवन में क्या है, एट नाइन में क्या है, यानी कि हम आर्टिकल वन से लेकर आर्टिकल थर्टी तक ये देखेंगे कि किस आर्टिकल के अंदर क्या बात लिखी गई है। आर्टिकल वन एंड टू के अंदर बताया गया है डिग्निटी, लिबर्टी एंड इक्वालिटी के बारे में, यानी कि गरिमा हमारी क्या है, स्वतंत्रता क्या है और समानता क्या है, इन चीज़ों के बारे में, इनके कंसेप्ट्स के बारे में बताया गया है हमारे आर्टिकल वन एंड टू में। आर्टिकल थ्री, फोर एंड फाइव के अंदर बताया गया है established other individual rights such as right to life and the prohibition of slavery and torture. Means इसके अंदर जो है इंडिविजुअल को अलग तरीके के भी अधिकार दिए गए हैं, जैसे कि हमारे राइट टू लाइफ यानी कि जीवन जीने का अधिकार दिया गया है, हमें जो है किसी की गुलामी नहीं करनी, उसका उससे बचाने के लिए अधिकार दिया गया है। टॉर्चर अगर आपको कोई कर रहा है तो उसके रिगार्डिंग भी आपको अधिकार दिया गया है कि आप जो है उसकी कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। तो ये सारे जो है इंडिविजुअल राइट इसके अंदर दिए गए हैं। आर्टिकल सिक्स टू इलेवन के अंदर बताया गया है हमारी fundamental legality of human rights के रिगार्डिंग। अगर जैसे कि कोई भी हमारा राइट का उल्लंघन किया जा रहा है तो उस टाइम पर आपको किस तरीके से अपने आप को बचाना है, उन सब चीज़ों के बारे में इसके अंदर बताया गया है। नेक्स्ट आता है आर्टिकल ट्वेल्व टू सेवनटीन। इसके अंदर बताया गया है कि किस तरीके के अधिकार हैं जो हमारे इंडिविजुअल्स हैं कम्युनिटी के प्रति, यानी कि जो हमारी कम्युनिटी है जहां हम रह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग क्या-क्या हमारे अधिकार हैं। जैसे कि हमें फ्रीडम है मूवमेंट की, हम कहीं भी जाकर रह सकते हैं। रेजिडेंस की, यानी कि हम कहीं पर भी रह सकते हैं विद इन ईच स्टेट, किसी भी स्टेट के अंदर, अगर इंडिया के अंदर कोई भी स्टेट है हम कहीं पर भी रह सकते हैं। राइट ऑफ प्रॉपर्टी, हमें प्रॉपर्टी रखने का भी अधिकार है, यानी कि संपत्ति रखने का भी अधिकार दिया गया है। And right to a nationality, यानी कि राष्ट्रीयता का भी अधिकार इसके अंदर शामिल किया गया है। नेक्स्ट आता है हमारा articles 18 टू 21। ये क्या सेंशन कर रहे हैं, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल लिबर्टीज़ के बारे में बता रहे हैं and spiritual, public and political freedom के बारे में बताते हैं। फ्रीडम ऑफ थॉट, हमें कुछ भी सोचने का अधिकार है, ओपिनियन हम अपना रख सकते हैं, बना सकते हैं किसी भी चीज़ के प्रति। एक्सप्रेशन का अधिकार है, एक चीज़ को देख के कोई कैसा ही एक्सप्रेस करेगा, दूसरा इंसान किसी और तरीके से उसको एक्सप्लेन करेगा। नेक्स्ट आता है रिलीजन एंड कॉन्साइंस, यानी कि हमें रिलीजन जो जो हम हमारा धर्म वगैरह है उसको हम मान सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं। और वर्ड पीसफुल एसोसिएशन हम कर सकते हैं, जो हम शांतिपूर्ण संघ है हमारे वे बना सकते हैं, मिल सकते हैं। साथ के साथ हम आ, कुछ भी चीज़ रिसीव कर सकते हैं या फिर हम इम्पार्ट कर सकते हैं कोई भी इंफॉर्मेशन या हमारे पास कोई आइडिया वगैरह है, हम किसी को भी बता सकते हैं किसी भी मीडिया का यूज़ करके। जैसे कि अब मैं आपको जो है बीएड के बारे में पढ़ा रही हूँ तो ये मैं आपको यूट्यूब का हेल्प ले रही हूँ मैं, यानी कि हम किसी भी मीडिया के थ्रू जो है किसी को भी पढ़ा सकते हैं, कुछ भी अपने जो थॉट्स हैं, आइडियाज़ हैं या फिर हम कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं, तो ये स्वतंत्रता हमें articles 18 टू 21 के अंदर बताई गई हैं। नेक्स्ट हमारा articles आते हैं 22 टू 27। इसके अंदर इंडिविजुअल की इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स के बारे में बात की गई है, जिसके अंदर हमारी हेल्थ को भी शामिल किया गया है। साथ ही साथ इसके अंदर हमें किस तरीके से हम रह सकते हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, साथ के साथ makes special mention of care given to those in motherhood और द चाइल्डहुड, यानी कि इसके अंदर ये भी बताया गया है कि स्पेशल केयर वगैरह ध्यान देना चाहिए, या तो वो कोई मदरहुड में है या फिर चाइल्डहुड में है, यानी कि उसके बारे में भी आपको देखभाल वगैरह किस तरीके से करनी है, इन सारी चीज़ों का उल्लेख इसके अंदर दिया गया है। नेक्स्ट हमारे आते हैं articles 28 टू 30। इसके अंदर बताया गया है कि किस तरीके से आपको जो है आपके राइट्स को यूज़ करना है, आपकी क्या ड्यूटी है, कहाँ पर आप जो है राइट्स को अप्लाई नहीं कर सकते, इन सब चीज़ों के बारे में जो है हमें articles 28 टू 30 के बारे में के अंदर बताया गया है कि किस तरीके से हम अपने राइट्स को यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से कहाँ कहाँ पर इन राइट्स को यूज़ करना मना है। आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम articles को जैसे आपकी बुक के अंदर दिया गया है सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स और साथ के साथ हमारे सोशल और इकोनॉमिक राइट्स वगैरह हैं, उस तरीके से डिफरेंस के अकॉर्डिंग भी इनको स्टडी करेंगे, क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि सिविल और पॉलिटिकल राइट्स को एक्सप्लेन करें ओनली, तो उस टाइम पर अगर आप जो है इकोनॉमिक एंड सोशल राइट्स वगैरह के बारे में भी लिख कर आएंगे तो आपका जो आंसर है वो गलत हो जाएगा। तो इसलिए जो है हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर सिविल राइट्स के बारे में स्टडी करेंगे, सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स कौन-कौन से हैं और हमारे इकोनॉमिक और सोशल राइट्स के अंदर किस किन किन राइट्स को जो है इंक्लूड किया गया है उसके बारे में भी हम स्टडी करेंगे। हाँ, अगर आपसे जो है articles के बारे में पूछा जाए कि आर्टिकल 1 टू 30 एक्सप्लेन करो तो आप उसको इस वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। Thanks for watching.